So hello everyone. Uh, so now we are going to start a new chapter that is digital auditing and assurance. तो अगर इस पार्टिकुलर चैप्टर की बात करें डिजिटल ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस, तो बिल्कुल इमर्जिंग एरियाज की तरह ही ये भी एक नया चैप्टर है जो पहले एग्जिस्ट नहीं करता था, न्यू सिलेबस में पहली बार इंट्रोड्यूस हुआ है और इसलिए इसका जो वेटेज भी है ना वो एग्जाम में रहेगा ही रहेगा। एग्जाम में एक क्वेश्चन इससे आएगा ही आएगा, दो क्वेश्चन भी आ सकते हैं, तो फोर टू एट मार्क्स का वेटेज जो है आप मान के चल सकते हो। uh, पहले ना पुराने सिलेबस में इससे मिलता जुलता chapter audit of automated environment syllabus में हुआ करता था, but this particular chapter digital auditing and assurance is completely an improvised version of audit of automated environment और कंप्लीटली अब इसका जो कंटेंट है ना अंदर का पूरा का पूरा चेंज हो गया है, ठीक है। तो आप मान सकते हो सर पूरा का पूरा ये क्या है, नया चैप्टर है। अब आईसीएआई ने ना एक गलती की है। गलती क्या की है सर? चैप्टर इंट्रोड्यूस करना था बोल के for the sake of introducing the chapter, chapter हमारे सिलेबस में डाल दिया, बट कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो यार कंटेंट पे मेहनत थोड़ा सा आईसीएआई की तरफ से कम हुआ है यहाँ पे। तो काफी चीजें ऐसी हैं कि क्लैरिटी नहीं मिलता, काफी चीजें ऐसी हैं जिसमें एम्बिग्यूटी एग्जिस्ट करती है क्योंकि आईसीएआई ने ज्यादा मेहनत किया नहीं है कंटेंट पे, सिर्फ नया टॉपिक डालना था बोलकर उन्होंने for the sake of it नया टॉपिक डाल दिया। तो कुछ चीजें आईसीएआई ने बहुत अच्छी तरीके से डाला है और कुछ चीजें ऐसी हैं कि यार आईसीएआई ने बस फॉर द सेक ऑफ डालना डाल दिया, तो अपन उसे इसका कुछ कर नहीं सकते, ठीक है ना। अपने को याद वही करना पड़ेगा जो आईसीएआई के मॉड्यूल में लिखा है, अपने को लर्न वही करना पड़ेगा जो आईसीएआई के मॉड्यूल में लिखा है। We can not do anything about it. So unfortunately we have to remember what ICAI has given in the module. So देखना यहां पे आप ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूं, प्लीज रिपीट करिएगा हर कॉन्सेप्ट को मेरे साथ, कोशिश करेंगे कि साथ साथ जितना हो सके उतना याद कर सकें, ठीक है ना। चैप्टर बड़ा है, थोड़ा सा टेक्निकल है, तो इसे अपन छोटे पोर्शंस में डिवाइड करेंगे so that it becomes simple for you, it becomes easy for you. सबसे पहले देखना चैप्टर का नाम क्या है, डिजिटल ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस, है ना। चैप्टर का नाम क्या है sir, digital auditing and assurance. अब यहां यहां पे ना दो वर्ड्स यूज किए हैं और दो कॉन्सेप्ट्स के बारे में बताया गया है। सबसे पहले बताया गया है Digital Audit क्या होता है और उसके बाद बताया गया है कि ऑडिटिंग डिजिटली क्या होता है। तो सबसे पहले क्या बताया सर कि Digital Audit क्या होता है और फिर क्या बताया ऑडिटिंग डिजिटली क्या होता है। अब ये दोनों कॉन्सेप्ट सुनने में एकदम सेम लग रहे हैं, सुनने में एकदम आइडेंटिकल लग रहे हैं, बट इसमें एक डिफरेंस एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर बात करें अपन तो Digital Audit क्या होता है, तो देखो बहुत सिंपल सी चीज है। आज के जमाने पे क्या होता है, ज्यादातर ऑर्गेनाइजेशंस आईटी सिस्टम का यूज करती हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को यूज करती हैं अपनी अकाउंटिंग के पर्पस के लिए, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम स्टैब्लिश करने के लिए, है ना। तो चाहे अकाउंटिंग करनी हो, चाहे इंटरनल कंट्रोल सिस्टम इंप्लीमेंट करने हो, अपने काम को आसान बनाने के लिए ज्यादातर अच्छी ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है आज के टाइम में आईटी सिस्टम सिस्टम का इस्तेमाल करती है। स्पेशली जो भी बड़े ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं जहां वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शंस बहुत लार्ज होता है, तो क्योंकि वहां वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन बहुत लार्ज होता है, तो those organizations prefer using information technology to process their transaction and they try to automate more of things in their business. वो क्या कोशिश करती है कि ज्यादातर चीजें ना ऑटोमेट हो सके बिजनेस के अंदर, वही उनकी कोशिश होती है। तो वो अपने बिजनेस में आईटी यूज करती है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूज करती है। अब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बात करें, आईटी की बात करें, तो IT is like a double sided weapon. IT क्या है? आईटी एक ऐसी चीज है जो बिजनेस जो बिजनेस के ऑपरेशंस को बहुत बेहतरीन भी बना सकती है, बहुत अच्छा भी बना सकती है, लेकिन साथ ही साथ आईटी की वजह से बहुत सारा ना रिस्क भी अराइज होता है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वजह से बहुत सारा रिस्क भी अराइज होता है, जो कि इनहेरेंट है कि जब आप टेक्नोलॉजी यूज करोगे तो there are many risk that the business will have to face. तो आईटी की वजह से बिजनेस को बहुत फायदा भी मिलता है, बिजनेस ऑटोमेट हो जाता है। लार्ज एंटिटीज बिना आईटी, आईटी के आज के टाइम पे अपने बिजनेस रन नहीं कर सकती, but at the same time IT की वजह से काफी सारे रिस्क भी अराइज होते हैं, है ना। तो अब एंटिटी ने आईटी को अपने ऑर्गेनाइजेशन का एक इंटीग्रल पार्ट बना लिया। जो भी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या कर रही है, आईटी सिस्टम को अपने डे टू डे ऑपरेशंस का इंटीग्रल पार्ट बना रही है। लेकिन सर एक चीज सोचो, लॉजिकली सोचो कि जो आईटी सिस्टम उन ऑर्गेनाइजेशंस ने अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट किया है, क्या वो आईटी सिस्टम इफेक्टिव है? क्या वो आईटी सिस्टम इफेक्टिव है? राइट। क्या वो आईटी सिस्टम ट्रस्टवर्दी है? राइट। क्या आईटी सिस्टम इंट्रोड्यूस करने की वजह से जो भी अकाउंटिंग है वो अच्छे तरीके से हो रहा है, जो भी प्रोसेसिंग है ट्रांजैक्शन का वो अच्छी तरीके से हो रहा है, जो कंट्रोल्स हैं क्या वो रिलायबल है? तो कुल मिलाकर जो ऑर्गेनाइजेशंस ने जो आईटी सिस्टम लगाया है, क्या वो आईटी सिस्टम वाकई रिलायबल है? Businesses are dependent on IT nowadays. They have implemented IT into their core business. But is that IT system reliable? Is that IT system trustworthy? तो कौन इस चीज के ऊपर एश्योरेंस देगा? वी दी ऑडिटर्स। हम इस चीज के ऊपर एश्योरेंस देंगे, है ना। और जब एज एन ऑडिटर हम आईटी सिस्टम के ऊपर एश्योरेंस देंगे ना, उस कॉन्सेप्ट को बोला जाता है Digital Audit. क्या बोला जाता है? Digital audit. तो एज एन ऑडिटर जब अपन आईटी सिस्टम के ऊपर एश्योरेंस देंगे उसको बोला जाता है Digital Audit. अब एक चीज सोचना, लॉजिकली सोचना सर, अगर मेरे को आईटी सिस्टम के ऊपर एश्योरेंस देना है तो in that situation as a auditor मुझे भी स्पेशलाइज्ड आईटी टूल्स यूज करने होंगे, ठीक है ना। अगर मुझे आईटी सिस्टम के ऊपर एश्योरेंस देना है तो एज ए ऑडिटर मुझे भी स्पेशलाइज्ड आईटी टूल्स यूज करने होंगे। आप मान के चलो लेट अस से आप एक युद्ध लड़ने जा रहे हो, एक लड़ाई लड़ने जा रहे हो, ठीक है, सामने वाला जो पार्टी है ना, सामने वाला जो आपका दुश्मन है, वो लड़ाई में सारे न्यूक्लियर बॉम्ब्स यूज करने वाला है, मिसाइलें यूज करने वाला है, बंदूकें यूज करने वाला है। आप तीर भाला लेकर जाते हो उससे युद्ध करने के लिए, आपकी जो सेना है आप उसे तीर भाला पकड़ा देते हो, तो सोच के देखो क्या होगा, कि आप कभी वो युद्ध लड़ पाओगे? नहीं लड़ पाओगे। आपको भी क्या चाहिएगा? वही हथियार चाहिए कि वही वेपन्स चाहिएंगे। तो सिमिलरली अगर एंटिटी यहाँ पे आईटी का यूज कर रहा है अपने बिजनेस करने के लिए, तो आपने अगर उस एनवायरनमेंट के ऊपर ऑडिटिंग करनी है तो आपने भी उसी आईटी का इस्तेमाल करना होगा अपने ऑडिटिंग प्रोसेस में, ठीक है ना। आपने भी अपने ऑडिट प्रोसेस को ऑटोमेट करना होगा, आपने भी स्पेशलाइज्ड आईटी टूल्स यूज करने होंगे, तभी जाकर आप वैसे एनवायरनमेंट के ऊपर एश्योरेंस दे सकते हो। और जब एज अ ऑडिटर आप आईटी टूल्स यूज करते हो, स्पेशलाइज्ड आईटी टूल्स यूज करते हो एश्योरेंस देने के लिए, तो उस कॉन्सेप्ट को बोला जाता है ऑडिटिंग डिजिटली। उस कॉन्सेप्ट को क्या बोला जाता है? ऑडिटिंग डिजिटली। तो there is a very thin line of difference between digital audits and auditing digitally. समझ आया? तो Digital Audit का मतलब क्या हो गया सर? कि ऑर्गेनाइजेशंस ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूज करा अपने बिजनेस में, तो वो जो आईटी सिस्टम है क्या वो अच्छा है, उस चीज के ऊपर जो एश्योरेंस दिया जाता है उसको बोलते हैं Digital Audits। लेकिन एश्योरेंस देने के लिए अपन जो डिजिटल टूल्स यूज करते हैं और डिजिटल टूल्स यूज करके अपन एश्योरेंस देते हैं, तो उस टेक्निक का नाम है ऑडिटिंग डिजिटली। उस टेक्निक का क्या नाम है? ऑडिटिंग डिजिटली। तो there is a very thin line of difference between the two terms. अब मजे की बात क्या पता सर, सबसे पहले इंस्टीट्यूट ने ना Digital Audit के बारे में बताया, Digital Audit का मतलब बताया, की फीचर्स बताया, एडवांटेजेस बताया। फिर डिजिटल ऑडिटिंग के बारे में बताया, उसके एडवांटेजेस बताए, उसके चैलेंजेस बताए। तो सबसे पहले Digital Audit क्या होता है उसका मतलब बताया, फीचर्स बताया, एडवांटेज बताया, चैलेंजेस बताए। और ऑडिटिंग डिजिटली क्या होता है उसका मतलब बताया, फीचर्स बताया, एडवांटेजेस बताए, चैलेंजेस बताए। और दोनों कॉन्सेप्ट में बहुत ज्यादा सिमिलैरिटी है और इसलिए दोनों के आंसर्स में भी बहुत ज्यादा सिमिलैरिटी होगा और एक थिन लाइन ऑफ डिफरेंस होगा और उसको आपको आइडेंटिफाई करना होगा क्योंकि इंस्टीट्यूट आपको यहां फंसा सकता है। ठीक है, ठीक है। तो Digital ऑडिटिंग का क्या मतलब हो गया? Digital auditing is placing assurance. Digital auditing is placing assurance on the effectiveness of IT systems implemented in an organization. तो Digital ऑडिटिंग क्या हो गया? मतलब एश्योरेंस देना on the effectiveness of IT system जो कि ऑर्गेनाइजेशन में इंप्लीमेंट किया गया है। Technology is becoming an integral part of day-to-day business operations. It is essential that organizations review their technology related controls to identify gaps and risk for continuous improvement and to ensure regulatory compliances. <clears throat> तो बहुत जरूरी है कि आज की तारीख में ऑर्गेनाइजेशंस क्या करें, रिव्यू करें अपने टेक्नोलॉजी रिलेटेड कंट्रोल्स, ताकि वो जो भी गैप्स हैं, जो भी कमियां हैं, जो भी रिस्क है, उनको आइडेंटिफाई कर सके और रेगुलेटरी कंप्लायंसेस इंश्योर कर सके। अगर कंट्रोल्स अच्छा होगा, सिक्योरिटी अच्छी होगी, तो उससे स्टेक होल्डर्स का भरोसा बना हुआ रहेगा। अगर कंट्रोल्स अच्छे होंगे, सिक्योरिटी अच्छी होगी, तो उससे स्टेक होल्डर्स का भरोसा बना हुआ रहेगा। और वो कैसे एश्योरेंस मिलेगा कि कंट्रोल्स अच्छे हैं, सिक्योरिटी अच्छी है? तो Digital Audit एक माध्यम है जिसके द्वारा क्या मिलेगा, ऑर्गेनाइजेशंस को एश्योरेंस मिलेगा, स्टेक होल्डर्स को एश्योरेंस मिलेगा।
तो what is going to be the key feature of digital audit, what are the key features of digital audit. अब देखना ये जो key features of digital audit का आंसर दिया हुआ है ना, ये क्लाइंट के हिसाब से दिया हुआ है। किसके हिसाब से? क्लाइंट के हिसाब से, मतलब उस कंपनी के हिसाब से जो ऑडिट करा रहा है। और आगे चल के आप की फीचर्स या एडवांटेजेस ऑफ ऑडिटिंग डिजिटली भी देखोगे, वहां पे ऑडिटर के हिसाब से आंसर दिया हुआ है। किसके हिसाब से आंसर दिया हुआ है? ऑडिटर के हिसाब से। तो key features of a digital audit, तो बोला Digital Audit के की फीचर्स क्या होंगे? तो बोला Digital Audit जब होगा, मतलब डिजिटल, Digital Audit में हो क्या रहा है कि सर ऑडिटर एश्योरेंस दे रहा है कि जो आईटी सिस्टम क्लाइंट यूज कर रहा है वो इफेक्टिव है या इफेक्टिव नहीं है। तो अब क्या होगा, ऑडिटी को एक एंकरेजमेंट मिलेगा कि हाँ भैया हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट यूज कर सकते हैं, हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट यूज कर सकते हैं, क्योंकि ऑडिटर हमें क्या, क्या देने वाला है, एश्योरेंस देने वाला है उस चीज के ऊपर कि कहीं उसकी वजह से रिस्क तो अराइज नहीं हो रहा। तो इस चीज से क्या होने वाला है, ऑडिटर को एक एंकरेजमेंट मिलने वाला है कि वो लोग लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट यूज कर सकते हैं। इसकी वजह से क्या होगा सर, क्वालिटी ऑफ ओपिनियन भी इंप्रूव होगा, the quality of opinion will improve और ऑडिट रिपोर्ट ज्यादा रिलायबल हो जाएगा, ऑडिट रिपोर्ट ज्यादा रिलायबल हो जाएगा। बोला ऑटोमेशन की वजह, ऑटोमेशन की वजह से क्या होने वाला है, ऑटोमेशन की वजह से क्लाइंट का जो टाइम है, कॉस्ट है, ह्यूमन एफर्ट है, ये सब कुछ बचने वाला है। तो आज की तारीख में जब क्लाइंट्स ऑटोमेशन यूज करते हैं, ऑटोमेटेड टूल्स यूज करते हैं, आईटी सिस्टम यूज करते हैं, तो उनका टाइम, कॉस्ट और ह्यूमन एफर्ट बचता है। सिमिलरली एज एन ऑडिटर अगर हम भी आईटी टूल्स यूज करते हैं ना, तो हमारा भी टाइम और एफर्ट्स वहां पे बचता है। ठीक है, for example just imagine, just imagine यार बैंक की बात करो तो बैंक के केस में थाउजेंड्स ऑफ ट्रांजैक्शंस होते हैं यार, कैलकुलेशंस डेली बेसिस में, डेली बेसिस तो मैं बहुत ज्यादा बोल रहा हूं, हर सेकंड हजारों कैलकुलेशंस होते हैं, हर सेकंड होता है, हर सेकंड। तुम सोच के देखो यार, एक बैंक है, ठीक है, सोच के देखो एक बैंक है, अब उसका कोई यूजर कहां बैठा है, कोई यूजर कहां बैठा है, कोई यूजर नेफ्ट कर रहा है, कोई यूजर आईएमपीएस कर रहा है, कोई यूजर एटीएम से पैसा विड्रॉ कर रहा है, कोई यूजर पैसा डिपॉजिट कर रहा है, ठीक है, और हर चीज इंस्टेंटली अपडेट हो रही है, हर चीज इंस्टेंटली अपडेट हो रही है। तुम सोच के देखो इंटरेस्ट कैलकुलेशंस, कितना सारा इंटरेस्ट कैलकुलेशंस बैंक को करना होता है, सेविंग्स अकाउंट होल्डर का अलग, एफडी वालों का अलग, अकॉर्डिंगली जिस डेट में जिसका ब्याज बनता है उस पार्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे एग्जैक्टली उतना इंटरेस्ट अकाउंट में क्रेडिट भी करना होता है। सो जस्ट इमेजिन ये सारा काम मैनुअली हो रहा होता तो क्या होता। तो अगर ये सारा काम मैनुअली हो रहा होता तो एक तो टाइम बहुत ज्यादा लग जाता, ऊपर से एरर्स होने की संभावना बहुत होती। बट क्योंकि बैंक्स यहाँ पे आईटी यूज कर रही है, एडवांसमेंट यूज कर रही है, तो ना केवल टाइम बच रहा है बल्कि कॉस्ट बच रहा है, ह्यूमन एफर्ट्स बच रही है, है ना, और काम ज्यादा रिलायबल हो रहा है। तो Digital Audit की वजह से क्या हो रहा है sir, it is leading to savings in time, cost and human efforts, और इसको हम लोग यूज कर सकते हैं टुवर्ड्स मोर प्रोडक्टिव टास्क। ठीक है, तो आज की तारीख में जब ऑडिट भी होता है तो अपन आईटी टूल्स यूज करके ऑडिट करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे रूटीन टास्क जो अपन मैकेनिकली करते थे, जो अपन मैनुअली करते थे, अब अपन भी क्या करते हैं, आईटी टूल्स यूज करके करते हैं, जिसकी वजह से टाइम की बचत होती है, कॉस्ट की बचत होती है।
अब Digital Audit की वजह से क्या होता है सर, प्रोसेस स्टैंडर्डाइज हो जाते हैं। प्रोसेस क्या हो जाते हैं, स्टैंडर्डाइज हो जाते हैं, और कंट्रोल्स को इंप्लीमेंट करना थोड़ा सा आसान रहता है ताकि रिस्क को मिटिगेट किया जा सके, ताकि रिस्क को मिटिगेट किया जा सके। तो डिजिटल ऑडिटिंग की वजह से क्या होता है, जो प्रोसेस है वो स्टैंडर्डाइज हो जाता है और ओवरऑल जो कंट्रोल्स हैं, ओवरऑल कंट्रोल्स अपन इस प्रकार से स्टैब्लिश कर सकते हैं कि रिस्क मिटिगेट हो सके। Digital Audit की वजह से क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन ज्यादा अच्छे से कॉम्प्रिहेंसिवली रिव्यू कर पाती है अपने end to end process. Digital audit की वजह से ऑर्गेनाइजेशन क्या कर पाती है, एक कॉम्प्रिहेंसिव ओवरव्यू कर पाती है of end to end process, और किस प्रकार से टेक्नोलॉजीज को यूज किया जा रहा है, कंट्रोल किया जा रहा है, ऑप्टिमाइज किया जा रहा है अगेंस्ट द स्टैंडर्ड सेट। तो जो भी टेक्नोलॉजीज है उसका यूटिलाइजेशन प्रॉपरली हो रहा है कि नहीं हो रहा है ना, टेक्नोलॉजीज को कंट्रोल अच्छे से किया जा रहा है कि नहीं, टेक्नोलॉजी से फायदा मिल रहा है कि नहीं। तो Digital Audit से क्या होता है कि ऑर्गेनाइजेशन को एक कॉम्प्रिहेंसिव ओवरव्यू मिलता है कि यार टेक्नोलॉजी यूज करके अपने को फायदा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, अपन टेक्नोलॉजी को अच्छे से यूज कर पा रहे हैं कि नहीं, जो स्टैंडर्ड अपन ने सेट किया था उस स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग टेक्नोलॉजी को यूज कर पा रहे हैं कि नहीं। बोला Digital Audit की वजह से एक फ्यूचर बना पाएंगे for a digital strategy. It will help create a future for a digital strategy and paves the way for adopting new technologies such as artificial intelligence and robotics, use of analytics and automation. तो आज की तारीख में क्या होता है सर, नए नए आईटी टूल्स आ रहे हैं, जो एंटिटीज हैं वो भी नए नए आईटी टूल्स यूज कर रहे हैं अपने बिजनेस को ऑटोमेट करने के लिए, और जो ऑडिटर्स हैं वो भी नए नए आईटी टूल्स यूज कर रहे हैं अपने ऑडिट प्रोसेस को ऑटोमेट करने के लिए। ठीक है, basically everyone is using artificial intelligence. तो Digital Audit से क्या होने वाला है, एक फ्यूचर क्रिएट होने वाला है for a digital strategy and paves the way for adopting new technologies such as artificial intelligence and robotics, use of analytics and automation. और फाइनली जो ऑडिटी है, जो ऑडिटी है, जो हमारा क्लाइंट है वो क्या कर पाएगा, इन्फॉर्म्ड डिसीजंस ले पाएगा। जो ऑडिटी है, जो हमारा क्लाइंट है वो क्या कर पाएगा सर, इन्फॉर्म्ड डिसीजंस ले पाएगा। He will be able to take informed decisions. आप थोड़ा सा लॉजिकली सोचो इन चीजों को। क्लाइंट क्या यूज कर रहा है, कंपनी क्या यूज कर रही है, आईटी यूज कर रही है। कंपनी क्या यूज कर रही है सर, आईटी यूज कर रही है, है ना। तो कंपनी यूज कर रही है, आईटी यूज कर रही है, तो इसके फीचर्स क्या होंगे? इसके फीचर्स ये होंगे सर, अगर Digital Audit होगा, मतलब कोई बंदा बैठा है जो क्या कर रहा है, उस आईटी सिस्टम के ऊपर एश्योरेंस दे रहा है, तो क्लाइंट यहां पे यूज कर पाएगा लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट। अब क्योंकि क्लाइंट आईटी यूज कर रहा है, क्योंकि क्लाइंट आईटी यूज कर रहा है, तो आईटी यूज करने की वजह से कंपैरेटिवली आप बोल सकते हो कि सिर्फ जो ऑडिट रिपोर्ट भी जनरेट होगा ना वो भी ज्यादा रिलायबल होगा, क्योंकि जो रिपोर्ट जनरेट होंगे ना वो ज्यादा रिलायबल होंगे। अब सोच के देखो यार, जो ऑर्गेनाइजेशन है वो आईटी यूज नहीं कर रहा होता, सारा काम मैनुअली हो रहा होता, तब जाके बैलेंस शीट पी एंड एल जो जनरेट हो रही होती वो ज्यादा रिलायबल होता, या फिर अब जब ऑर्गेनाइजेशन आईटी यूज कर रही है तो अब जाके जो बैलेंस शीट पी एंड एल जनरेट होगा वो ज्यादा रिलायबल है, तो अब जाके वो ज्यादा रिलायबल है। तो इसका मतलब ऑडिट भी ज्यादा रिलायबल होगा अगर क्लाइंट आईटी यूज कर रही है, ठीक है।
Digital audit की वजह से क्या हो रहा है सर, आईटी यूज करने की वजह से क्या हो रहा है, टाइम, कॉस्ट और ह्यूमन एफर्ट में सेविंग आ रही है। प्रोसेस को स्टैंडर्डाइज करने में आसानी हो रही है, ठीक है ना, प्रोसेस को स्टैंडर्डाइज करने में आसानी हो रही है, एक कॉम्प्रिहेंसिव ओवरव्यू हो पा रहा है of end to end processes, and जो हमारा क्लाइंट है वो एक इन्फॉर्म्ड डिसीजंस ले पा रहा है। वो क्या ले पा रहा है सर, इन्फॉर्म्ड डिसीजंस ले पा रहा है। तो इस तरीके से यहां चार से पांच पॉइंट दिए हुए हैं। अब Digital Audit के एडवांटेजेस क्या हैं, Digital Audit के एडवांटेजेस क्या हैं, Digital Audit का फायदा क्या मिलने वाला है, what is going to be the advantage of digital audit, what is going to be the advantage of digital audit. बहुत आसान है, देखो अगर हम Digital Audit की बात करें तो जब हम Digital Audit करेंगे इसका मतलब हम ऑडिटिंग डिजिटली भी करेंगे। जब हम Digital Audit करेंगे इसका मतलब हम ऑडिटिंग डिजिटली भी करेंगे, यानी कि हम आईटी टूल्स भी यूज करेंगे। आईटी टूल्स, आईटी टूल्स यूज करके क्या करने वाले हैं, Digital Audit करने वाले हैं। तो advantages of digital audit and advantages of auditing digitally दोनों आपस में कनेक्टेड हैं, ठीक है। बट आईसीएआई ने यहां पे बेवकूफी क्या करी है, दोनों के एडवांटेजेस अलग-अलग दिए हैं, बट दोनों टॉपिक्स आपस में कनेक्टेड हैं। तो एडवांटेजेस ऑफ Digital Audit, आप एकदम सिंपल सी चीज याद रखो sir, advantages of digital audit, जब ऑडिटर डिजिटाइजेशन का कॉस्ट बियर करेगा, बियर बीईएआर बियर करेगा, ठीक है ना, क्या करेगा, बियर करेगा। जब ऑडिटर डिजिटाइजेशन का कॉस्ट बियर करेगा तो ओवरऑल कॉस्ट कम होगा। जब ऑडिटर डिजिटाइजेशन का कॉस्ट बियर करेगा तो ओवरऑल कॉस्ट कम होगा। आप खाली ये सेंटेंस याद रखो, पूरा का पूरा एडवांटेजेस ऑफ Digital Audit बन के निकल जाएगा। जब ऑडिटर डिजिटाइजेशन का कॉस्ट बियर करेगा तो ओवरऑल कॉस्ट कम होगा, ठीक है। तो what is bear, What is beer? B E A R, beer. What is beer? Advantages of digital audit. That is beer. B E A R, beer. What is beer? B से better analytics. B से better analytics. B से क्या हो गया सर? Better analytics हो गया। E से enhanced effectiveness and efficiency. E से enhanced effectiveness and efficiency. A से audit quality. Audit quality अच्छी होगी, audit quality बेहतर होगी। R से रिस्क असेसमेंट, आर से रिस्क असेसमेंट, रिस्क असेसमेंट ज्यादा अच्छे से हो पाएगा, रिस्क असेसमेंट ज्यादा अच्छे से हो पाएगा। और मैंने क्या बोला था, जब ऑडिटर डिजिटाइजेशन का कॉस्ट बियर करेगा तो ओवरऑल कॉस्ट कम होगा, तो ओवरऑल कॉस्ट कम होगा, तो it is going to be lower cost, it is going to be lower cost, ठीक है मैम। तो Digital Audit का एडवांटेजेस क्या है, बियर। Digital Audit का एडवांटेजेस क्या है, bear. What is bear? Better analytics. जब यहां पे आईटी सिस्टम यूज होने लगेगा, तो जब आईटी सिस्टम यूज होगा तो जो मैनेजमेंट है और जो ऑडिटर्स है वो ज्यादा अच्छे से चीजों को एनालाइज कर पाएंगे, एनालिटिकल टूल्स यूज कर पाएंगे, रेशियो एनालिसिस वगैरह कर पाएंगे। तो जब आईटी यूज होने लगेगा तो अगर मैनेजमेंट की बात करें, अगर ऑडिटर की बात करें, तो इन, इनके लिए क्या बेनिफिशियल रहेगा कि ये ज्यादा अच्छे से एनालिसिस कर पाएंगे, ज्यादा डिटेल्ड वे में क्या कर पाएंगे, चीजों को एनालाइज कर पाएंगे, डाटा माइनिंग कर पाएंगे, एनालिटिकल प्रोसीजर्स जो हम लोग बोलते हैं वो परफॉर्म कर पाएंगे। तो फ्रॉड पॉइंट आउट करना भी थोड़ा सा आसान रहेगा।
उसके बाद अगर बात करें तो इनहेंस्ड इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी, तो जब आप डिजिटाइजेशन यूज करोगे, जब हम लोग ऑडिट आईटी टूल्स यूज करेंगे, तो सारे के सारे प्रोसेस स्टैंडर्डाइज हो जाएंगे और उसकी वजह से क्या होने वाला है, जो ओवरऑल ऑपरेशंस है that is going to be more efficient, that is going to be more effective. जो रूटीन टास्क था जिसके लिए पहले मैनुअली लगे रहते थे लोग, वो सारा एकदम यूं चुटकियों में आईटी की मदद से हो जाएगा, ज्यादा एफिशिएंट मैनर में हो जाएगा, ज्यादा इफेक्टिव मैनर में हो जाएगा। इसके बाद क्या होने वाला है सर? इसके बाद ये होने वाला है कि ऑडिट क्वालिटी बेहतर होने वाली है, ऑडिट क्वालिटी बेहतर होने वाली है, ठीक है। तो कंपैरेटिवली आईटी की मदद से यहां पे ऑडिटर क्या करने वाला है, अपनी ऑडिट की क्वालिटी बेहतर करने वाला है, कम टाइम फ्रेम में वो बेटर ऑडिट रिजल्ट अचीव करने वाला है, ठीक है। तो यहां पे सबसे पहले advantages of digital audit, that is beer low cost, beer low cost, याद रखो बियर लो कॉस्ट, ठीक है ना। तो बियर लो कॉस्ट, बी से क्या हो गया सर, बेटर एनालिटिक्स, आईटी की मदद से ज्यादा अच्छे से एनालिटिक्स परफॉर्म किया जा सकेगा, ज्यादा अच्छे से एनालिसिस हो पाएगा, डाटा माइनिंग हो पाएगा, ट्रेंड्स पैटर्न को ज्यादा बेहतर तरीके से एनालाइज किया जा सकेगा। इससे क्या होगा, enhanced efficiency and effectiveness, IT tools की मदद से प्रोसेस को स्टैंडर्डाइज किया जा सकेगा, जिसकी वजह से एफिशिएंट एंड इफेक्टिव रिजल्ट्स अपने को देखने को मिलेगा। उसके बाद ए से ऑडिट क्वालिटी बेहतर हो जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि मास वॉल्यूम ऑफ डाटा को क्विकली प्रोसेस किया जा सकेगा। उसके बाद अगर बात करें देन वी हैव ए से बेटर असेसमेंट, आर से better assessment, better risk assessment, तो यहां पे ज्यादा अच्छी तरीके से रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर्स परफॉर्म किया जा सकेगा। ज्यादा इंफेसिस आप उन एरियाज में दे सकोगे जहां पे रिस्क ऑफ मैटेरियल मिसस्टेटमेंट ज्यादा होगा। और अगर बात करें यहां पे तो lower cost, automatically it is going to lower the cost, because जिस काम के लिए अपने को बहुत सारे लोगों की जरूरत पड़ती वो, वो सारे रूटीन टास्क आईटी सिस्टम एकदम चुटकियों में कर देगा। तो यहां पे क्या होगा, अपना कॉस्ट भी कम हो जाएगा, the cost is also going to lower, the cost is also going to lower. So finally देखना एडवांटेजेस ऑफ Digital Audit, इसको तुम ऐसे भी याद कर सकते हो कि Digital Audit का फायदा क्या है कि तुमको एक भालू मिलेगा लो कॉस्ट में। क्या मिलेगा सर? भालू मिलेगा लो कॉस्ट में, मतलब beer with low cost, beer low cost, beer low cost, ठीक है ना। तो उस तरीके से भी याद कर सकते हो। <coughs> उसके बाद consideration and challenges of digital audit. तो जब ऑर्गेनाइजेशंस डिजिटाइजेशन करेंगी, डिजिटल टेक्निक्स यूज करेंगी, ऑटोमेशन करेंगी, तो उनके सामने क्या-क्या चैलेंजेस आएगा जो उनको कंसिडर करना होगा। <coughs> तो अब यहां पे किसके एंगल से बात करना है सर? बिजनेस के एंगल से बात करना है कि जब ऑर्गेनाइजेशन ऑटोमेशन करेगा, जब ऑर्गेनाइजेशन डिजिटल टेक्निक्स को अपनाएगा, तो उस वक्त उसके सामने क्या-क्या चैलेंजेस आएंगे। तो सबसे पहले देखो लॉजिकल सी चीज है, ऑर्गेनाइजेशन को यह पता होना चाहिए कि भैया मुझे ऑटोमेशन क्यों अचीव करना है और, और मुझे ऑटोमेशन किस चीज में अचीव करना है, ठीक है ना। मुझे ऑटोमेशन क्यों अचीव करना है, ऑटोमेशन अचीव करने से मेरे बिजनेस को क्या फायदा होगा। तो पहले ऑर्गेनाइजेशन को यह चीज समझनी होगी कि एग्जैक्टली क्या बेनिफिट मिलने वाला है अपने को ऑपरेशंस को ऑटोमेट करने की वजह से। What is the benefit we are going to get, what is the benefit we are going to get. ठीक है यार, टाइम जल्दी होगा, एरर फ्री काम होगा, कॉस्ट कम होगा, तो एग्जैक्टली क्या बेनिफिट मिलेगा सोचो, उस चीज को विजुअलाइज करो, ठीक है।
उसके बाद एक चीज याद रखना, चाहे कितना भी डिजिटाइजेशन क्यों ना आ जाए, चाहे कितना भी डिजिटाइजेशन क्यों ना आ जाए, लोगों का महत्व कभी कम नहीं होने वाला। ऐसा नहीं है कि लोगों का महत्व कम हो जाएगा। हो सकता है ऑर्गेनाइजेशन में पहले दस लोग काम कर रहे थे, अब छह लोग काम करेंगे, पांच लोग काम करेंगे, पहले पचास लोग काम कर रहे थे, अब तीस लोग काम करेंगे, बट ऐसा नहीं है कि लोगों का जो महत्व है वो कम हो जाएगा। लोगों का इंपॉर्टेंस उतना ही रहने वाला है। जैसे काफी बार आज के टाइम में क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सीएस को रिप्लेस कर देगा? बिल्कुल भी नहीं करेगा सर। लोगों का जो महत्व है वो लोगों का है, कभी भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उस चीज को रिप्लेस नहीं कर सकता है, ठीक है। तो ऑर्गेनाइजेशन को सबसे पहले लोगों के बारे में सोचना चाहिए, द पीपल जो भी उनके ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं पहले उनके बारे में सोचना चाहिए और यह समझना चाहिए कि चेंज आसान नहीं होता। आज ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी लोग काम कर रहे हैं, पहले से वो मैनुअल एस्पेक्ट्स को यूज करके काम कर रहे हैं, उन्होंने कभी ऑटोमेशन देखा नहीं है। अचानक से अगर ऑर्गेनाइजेशन चीजों को ऑटोमेट कर देती है तो क्या वो उस चेंज को एक्सेप्ट कर पाएंगे, है ना? क्योंकि everyone is resistant to change, तो क्या वो उस चेंज को you know adapt कर पाएंगे? तो think people first and do not underestimate that change is difficult, ठीक है। तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन को यह समझना चाहिए कि ऑटोमेशन से फायदा क्या होगा, फिर लोगों के बारे में सोचना चाहिए कि लोग उस चेंज को अडॉप्ट कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। फिर मान लो दोनों चीजें कर ली, अब यह सोचना चाहिए कि ऑटोमेशन का फायदा भी समझ में आ गया, लोगों के बारे में भी सोच लिया, ठीक है। अब यह सोचना चाहिए कि राइट प्रोसेस क्या रहने वाला है, to automate what is going to be the right process, मेरा राइट तरीका क्या रहेगा, मुझे एक ही बार में फुल ऑटोमेशन करना है या थोड़ा सा पार्शियली करना है, थोड़ा बाद में करना है, कौन से टूल्स यूज करने हैं, तो क्या राइट प्रोसेस रहेगा ऑटोमेशन का, क्या सही अप्रोच रहेगा ऑटोमेशन का, ठीक है। तो ये भी समझ लिया। अब क्लाइंट को यह भी समझना होगा कि भैया ऐसा नहीं है कि ऑटोमेट करते ही सब कुछ एकदम परफेक्ट हो जाएगा, नहीं, ऑटोमेशन अपने आप में एक अकेला सॉल्यूशन नहीं है किसी चीज का, ठीक है ना। ऑटोमेशन अपने आप में एक अलोन सॉल्यूशन नहीं है किसी भी चीज का, ठीक है ना। तो ये चीज भी ऑर्गेनाइजेशन को समझना होगा कि ऑटोमेशन अपने आप में सफिशिएंट नहीं है, ऑटोमेशन अपने आप में एक अलोन सॉल्यूशन नहीं है, ये सिर्फ हमारी डिजिटलाइजेशन के स्ट्रेटेजी का एक पार्ट है, ठीक है। तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन ने सोचा कि भाई ऑटोमेशन से क्या फायदा मिलेगा, डिजिटाइजेशन से क्या फायदा मिलेगा, फिर लोगों के बारे में सोचा, फिर प्रोसेस के बारे में सोचा, फिर ये समझा कि ऑटोमेशन इज नॉट एवरीथिंग, ठीक है। अब फाइनली जब ये process target the right process तो कर लिया था, अब फाइनली टारगेट टारगेट कर लिया राइट प्रोसेस, बट ये भी इंश्योर करना पड़ेगा कि क्या वो प्रोसेस वाकई वर्क करती है, क्या वो प्रोसेस वाकई वर्क करती है, ठीक है ना। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि कुछ कॉन्फ़िगरेशंस ऐसे होते हैं, कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि वो टेक्नोलॉजी को वर्क नहीं करने देती, चेंज को एडप्ट नहीं करने देती।
तो क्या वो प्रोसेस एक्चुअली वर्क करती है और क्या वो स्टैंडर्डाइज वे में वर्क करती है। तो अपने को बिफोर ऑटोमेटिंग इंश्योर करना है कि प्रोसेस वाकई काम कर रहा है और स्टैंडर्डाइज्ड है। फॉर एग्जाम्पल कैलकुलेशंस करने के लिए बैंक ने कोई ऑटोमेशन का टूल लगाया, ठीक है, या कंपनी ने ऑटोमेशन का टूल लगाया, तो सबसे पहले राइट प्रोसेस क्या होगा, राइट सॉफ्टवेयर क्या होगा, वो सारी चीजें। उसके बाद before automating and before actually starting the software ये देखना प्रोसेस काम भी कर रहा है कि नहीं कर रहा और कंसिस्टेंटली सेम रिजल्ट डिलीवर कर रहा है कि नहीं कर रहा, बार बार सेम रिजल्ट डिलीवर कर रहा है कि नहीं कर रहा, because that is the biggest advantage of automation कि हजार बार वो सेम चीज कंसिस्टेंट मैनर में करेगा। जबकि अगर ह्यूमन बींग्स होते तो वो सेम चीज कंसिस्टेंट मैनर में नहीं करता, बट ऑटोमेशन का क्या बेनिफिट है कि वो हजार बार सेम चीज सेम मैनर में करेगा। तो देख लेना स्टैंडर्डाइज वे में हो रहा है कि नहीं हो रहा। और फिर लास्ट में ये समझना कि ऑटोमेशन की वजह से बहुत फायदा मिलने वाला है, बहुत फायदा मिलने वाला है, बट साथ साथ कुछ चैलेंजेस भी होंगे जो ऑर्गेनाइजेशन को फेस करना होगा, कुछ चैलेंजेस भी होंगे। फॉर एग्जाम्पल डाटा सिक्योरिटी को लेकर भी चैलेंजेस होंगे, गवर्नेंस को लेकर भी चैलेंजेस होंगे, है ना, डाटा सिक्योरिटी को लेकर भी चैलेंजेस होंगे, गवर्नेंस को लेकर भी चैलेंजेस होंगे, क्योंकि अब कहीं ना कहीं जो भी डाटा स्टोर्ड होगा वो आईटी सिस्टम में होगा, वो कंप्यूटर्स में होगा, तो डाटा सिक्योरिटी को लेकर भी चैलेंजेस होंगे और गवर्नेंस को लेकर भी चैलेंजेस होंगे। तो ये चीज भी ऑर्गेनाइजेशन को समझनी होगी। तो क्या-क्या कंसिडरेशंस हैं एंड चैलेंजेस हैं ऑफ Digital Audit? तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन से कंसिडरेशंस हैं जो ऑर्गेनाइजेशंस को दिमाग में रखना है while using digital auditing and digital techniques and automation. तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन को यह समझना है कि ऑटोमेशन से फायदा क्या मिलेगा, फिर लोगों के बारे में सोचना है, ये समझना है कि they are resistant to change, फिर राइट प्रोसेस टारगेट करना है, ये समझना है it is not a complete solution, और फिर राइट प्रोसेस तो टारगेट कर लिया था, अब इंश्योर करना है कि प्रोसेस काम कर रहा है कि नहीं कर रहा और प्रोसेस स्टैंडर्डाइज्ड है कि नहीं है, ठीक है ना, उसके बाद ही ऑटोमेशन को इंप्लीमेंट करना है। और फाइनली ये समझना है कि ऑटोमेशन से कुछ नए चैलेंजेस भी आएंगे, है ना, सिक्योरिटी एंड गवर्नेंस का जो चैलेंज है वो एक्सट्रीमली आने वाला है। अब उसके बाद देखना क्या बोला, बोला as auditors will obtain an understanding of management implementation and oversight of new technologies. अब मैनेजमेंट क्या कर रहा है सर, नई नई टेक्नोलॉजीज लेकर आ रहा है और ऑडिटर को क्या करना है, उन टेक्नोलॉजीज को अंडरस्टैंड करना है। They will also perform procedures to understand the changes to the company's business, including any changes to the IT environment. तो देखो जब ऐसा 315 के अंदर ऑडिटर अंडरस्टैंडिंग लेगा एंटिटी का, तो वो ये भी देखेगा कि भैया कंपनी के बिजनेस में कुछ चेंजेस आया है क्या, कंपनी के आईटी सिस्टम में कुछ अपडेशन हुआ है क्या, कंपनी ने कुछ नया एप्लीकेशन यूज किया है क्या, कंपनी ने कोई नया ये जो ईआरपी सॉफ्टवेयर होता है तो कंपनी ने कुछ सॉफ्टवेयर वगैरह चेंज किया है क्या, कुछ अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर चेंज किया है क्या, कोई आईटी एप्लीकेशन चेंज किया है क्या, तो कंपनी ने अपनी टेक्नोलॉजी में कुछ भी चेंज किया है क्या, कंपनी ने अपनी टेक्नोलॉजी में कुछ भी चेंज किया है क्या। तो ऑडिटर को इस चीज की भी अंडरस्टैंडिंग लेनी है 315 के अंदर। तो उसका मेनली एरिया ऑफ फोकस क्या रहेगा अंडरस्टैंडिंग लेते वक्त कि भैया What are the new activities और changes to existing process due to new technology, कि आपने जो नई टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट की है, आपने जो नई टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट की है उसकी वजह से किसी भी प्रोसेस में कोई चेंज है क्या, कोई बदलाव है क्या, ठीक है। तो आपने जो भी नई टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट की है उसकी वजह से जो एग्जिस्टिंग प्रोसेस था उसमें कोई भी बदलाव है क्या। फॉर एग्जाम्पल, पहले स्टाफ का अटेंडेंस कैसे रिकॉर्ड होता था कि रजिस्टर में रिकॉर्ड होता था, लेकिन अब क्या है कि आपने थंब वाला सिस्टम लगा दिया है कि कोई भी एम्प्लॉय क्या करेगा, अपने आईज को स्कैन करेगा या अपने थंब को स्कैन करेगा और उसके द्वारा उसका अटेंडेंस होगा। तो उससे वो जो प्रोसेस था अटेंडेंस लेने का उसमें भी तो चेंज आया ना, उसमें भी तो बदलाव आया ना। अब तो रजिस्टर में अटेंडेंस मेंटेन नहीं किया जाएगा, अब तो अपने आप ही क्या करेगा <clears throat> जो एआई है अपने आप ही वो रिकॉर्ड करेगा अटेंडेंस को। तो क्या हुआ कि नई टेक्नोलॉजी आने की वजह से प्रोसेस में चेंज आया, प्रोसेस में बदलाव आया, तो ऑडिटर को उस चीज की अंडरस्टैंडिंग लेनी चाहिए, ऑडिटर को उस चीज की अंडरस्टैंडिंग लेनी चाहिए। उसके बाद changes in the way the entity system are developed and maintained, changes in the way the entity system are developed and maintained and whether these changes introduce new risk and new controls to respond to those risk. तो भैया आपने बदलाव लाई टेक्नोलॉजी में, अच्छी बात है, लेकिन बदलाव के साथ जब आप कोई नई टेक्नोलॉजी लाते हो, जब कुछ नया चेंजेस लाते हो, तो न्यू रिस्क भी आते हैं, नया रिस्क भी आता है, और नए रिस्क को एड्रेस करने के लिए नए कंट्रोल्स भी लगाने होते हैं। लॉजिकली सोचो, टेक्नोलॉजी चेंज करी तो टेक्नोलॉजी चेंज करी तो क्या होगा, नया रिस्क आएगा। अब नया रिस्क आएगा तो क्या होगा सर, नया रिस्क के अगेंस्ट उसको एड्रेस करने के लिए नया नया कंट्रोल भी लगाना होगा। फॉर एग्जाम्पल, पहले लैंडलाइन हुआ करता था, फिर उसके बाद मोबाइल फोन आया। अब मोबाइल फोन आया तो नया रिस्क भी आया था, रिस्क ऑफ हैकिंग। ज्यादा रिस्क हो गया ना हैकिंग का, कोई मोबाइल फोन हैक कर लेगा, सारा डाटा वगैरह सब उसमें सेव करके रखते हो, तो उसके लिए तुम कंट्रोल भी लगा रहे हो, फिर आईडी, पासवर्ड, लॉगिन, फिंगरप्रिंट, सारा सेंसर, वो सारा कुछ। तो अपने को क्या समझना पड़ेगा कि नई टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट जब हो रही है तो इन दैट सिचुएशन उसकी वजह से जो न्यू रिस्क आ रहा है और न्यू कंट्रोल आ रहा है उसकी भी अंडरस्टैंडिंग लो। और फिर ये देखो कि जो नई टेक्नोलॉजी अडॉप्ट की गई है, जो नई टेक्नोलॉजी अडॉप्ट की गई है वो किस प्रकार से ऑर्गेनाइजेशन को अफेक्ट कर रहा है, वो किस प्रकार से ऑर्गेनाइजेशन को अफेक्ट कर रहा, कर पा रहा है, और किस प्रकार से ऑर्गेनाइजेशन के इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को अफेक्ट कर रहा है, किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन के इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को अफेक्ट कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल, पहले कंपनी टैली यूज करता था, अब कंपनी कोई कस्टमाइज्ड ईआरपी सॉफ्टवेयर यूज कर रहा है, सैप वगैरह यूज कर रहा है, तो नई टेक्नोलॉजी की वजह से नए एक्टिविटीज या चेंजेस क्या क्या हुए, नया रिस्क क्या आया, उस नए रिस्क को मिटिगेट करने के लिए कंट्रोल क्या लगाया, ठीक है, और नई टेक्नोलॉजी का बदलाव क्या आया, नई टेक्नोलॉजी का इंपैक्ट क्या आया पूरे ऑर्गेनाइजेशन में, नई टेक्नोलॉजी का इंपैक्ट क्या आया पूरे इंटरनल कंट्रोल सिस्टम में। तो ऑडिटर क्या करने वाला है सर, इन चीजों की अंडरस्टैंडिंग लेने वाला है। तो कुल मिलाकर ये चार टॉपिक्स आते हैं अपने Digital Audits के अंदर। ये पहला हिस्सा है चैप्टर का Digital Audits, उसके बाद आता है ऑडिटिंग डिजिटली, ठीक है ना। तो Digital Audit होता क्या है, Digital Audit के की फीचर्स क्या हैं, Digital Audit होता क्या है, Digital Audit के की फीचर्स क्या हैं। उसके बाद अगर बात करें तो Digital Audit के फायदे क्या हैं, एडवांटेजेस क्या हैं, भालू मिलेगा लो कॉस्ट में, beer that is low cost, ठीक है। एंड उसके बाद what are the considerations and challenges of digital audit, what are the consideration and challenges of digital audit. तो ये अपना पहला टॉपिक है इस पार्टिकुलर चैप्टर का।
अब देखना जो अगला कॉन्सेप्ट आता है दैट इज ऑडिटिंग डिजिटली, ठीक है ना। तो मैंने तुमको क्या बताया था, ऑडिटिंग डिजिटली का क्या मतलब हो गया अब कि सर अब मुझे Digital Audit करना है, मुझे आईटी सिस्टम के ऊपर एश्योरेंस देना है, मगर क्योंकि क्लाइंट ने आईटी सिस्टम यूज किया है अपने सिस्टम में, तो मुझे भी अपने ऑडिटिंग के अंदर क्या करना होगा, आईटी को यूज करना होगा ताकि मैं उस लेवल का एश्योरेंस दे सकूं। तो मुझे क्या करना होगा सर, अपने ऑडिट के अंदर भी आईटी सिस्टम को यूज करना होगा। अब ऑडिटिंग के अंदर भी अपन क्या कोशिश करते हैं सर कि आज की तारीख में ऑडिट में भी अपने को आईटी सिस्टम यूज करना है, अपने ऑपरेशंस ऑटोमेट करने हैं। तो बहुत सारी चीजें, बहुत सारी चीजें जो पहले ऑडिट फर्म्स मैनुअली किया करती थी और बहुत टाइम लगा करता था, आज की तारीख में वो क्या करती हैं, वो सॉफ्टवेयर्स यूज करती हैं, वो ऑडिट सॉफ्टवेयर्स यूज करती हैं और उन्हीं चीजों में बहुत कम समय लग जाता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मुझे लेट अस से लाखों ट्रांजैक्शंस में से, लाखों ट्रांजैक्शंस में से मुझे कुछ ऐसे ट्रांजैक्शंस छांटने हैं जिसकी value certain level of materiality से ऊपर है। तो पहले तो क्या था यार, उस चीज के लिए मुझे मैनुअली देखना पड़ता था, छांटना पड़ता था, बहुत टाइम लगता था। लेकिन आज की तारीख में क्या होगा, मेरा सारा डाटा जो भी क्लाइंट मुझे डाटा दे रहा है वो सारा डाटा मैं अपने पास इंपोर्ट करूंगा, मैं उसमें अपना सॉफ्टवेयर चलाऊंगा, मैं अपने सॉफ्टवेयर को इंस्ट्रक्शन दूंगा और मेरा सॉफ्टवेयर मुझे फिल्टर आउट करके वो सारे फिल्टर्स, वो सारा डाटा निकाल के दे देगा जिसकी value above a certain materiality limit है, ठीक है ना, जिसकी value above a certain materiality limit है। इनफैक्ट अगर मैं बात करूं तो मान लो मुझे रिलेटेड पार्टी का लिस्ट चाहिए, तो उसके लिए भी मैं अपने सॉफ्टवेयर को इंस्ट्रक्शन देता हूं और सॉफ्टवेयर क्या करता है, रिलेटेड पार्टी का लिस्ट फिल्टर आउट करके दे देता है बेस्ड ऑन सर्टेन पैरामीटर्स। मुझे सैंपलिंग चूज करना है तो सैंपलिंग चूज करने के लिए भी पहले मैनुअल बेसिस में सैंपल चूज करते थे, आजकल ऑडिट टूल्स होते हैं, सैंपलिंग बॉट होता है, सैंपलिंग टूल्स होते हैं और उसके आधार पर आप क्या करते हो, सैंपलिंग चूज करते हो। आपने मान लीजिए एनालिटिकल प्रोसीजर्स परफॉर्म करना है, आपने रेशियोज एनालाइज करना है, तो तुमको क्या लगता है ऑडिटर्स खुद बैठकर रेशियोज निकालेगा? नहीं, वो सॉफ्टवेयर को इंस्ट्रक्शंस देगा, सॉफ्टवेयर क्या करेगा, रेशियो एनालिसिस करके देगा, कंपैरिजंस करके देगा। तो बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जहां पे ऑडिटर आईटी टूल्स का इस्तेमाल करता है अपने ऑडिट के प्रोसेस को बेहतर बनाने के लिए, ऑडिट के प्रोसेस को फास्ट बनाने के लिए। अब किस हद तक एक ऑडिटर अपने प्रोसेस को ऑटोमेट करना चाहता है, किस हद तक ऑडिटर आईटी का इस्तेमाल करना चाहता है, वो डिपेंड करेगा कि यार ऑडिट फर्म का साइज कितना बड़ा है, उसके पास क्लाइंटेल कितने ज्यादा है, है ना। फॉर एग्जाम्पल तुमको क्या लगता है, एक छोटा सीए फर्म है, एक मिड साइज सीए फर्म है और एक बिग फोर है, या टॉप ट्वेंटी सीए फर्म है, मान लो टॉप फिफ्टी सीए फर्म है। तो कंपैरेटिवली जो बिग फोर होगा ना, उन लोगों ने बहुत एडवांस्ड आईटी टूल्स यूज करे होंगे, मतलब बहुत मेजर पेमेंट भी होता है, खर्चा भी होता है, तो एकदम खर्चा करके पचास पचास लाख खर्चा करके उन्होंने क्या कर रखा होगा, एकदम अच्छे अच्छे टूल्स ले रखे होंगे। जबकि कंपैरेटिवली एक मीडियम साइज सीए फर्म की बात करें तो उन लोगों ने भी टूल्स ले रखे होंगे, बट उतने एडवांस टूल्स भी नहीं ले रखे होंगे। और कोई छोटा सीए फर्म आज भी ऐसा होगा जिसने कोई एडवांस आईटी टूल ले ही नहीं रखा है, बिकॉज उसके पास कोई ऐसा क्लाइंट ही नहीं है। लेकिन एक बिग फोर फर्म के पास रिलायंस मान लीजिए लेटर से टाटा का ऑडिट है, इन्फोसिस का ऑडिट है, तो ऐसी कंपनीज का ऑडिट है जहां लाखों ट्रांजैक्शंस हैं और मैनुअली ऑडिट हो नहीं सकता।
तो उन लोगों ने भी एडवांस्ड आईटी टूल्स ले रखे हैं, वो जो जो कि क्या करेगा, उनको उनके ऑडिट प्रोसेस में असिस्ट करेगा। तो इसी को बोलते हैं ऑडिटिंग डिजिटली, इसी को बोलते हैं सर ऑडिटिंग डिजिटली। तो ऑडिटिंग डिजिटली क्या होता है? It is using advancements in technology for conducting an efficient and effective audit. With a rapidly growing IT environment, it is essential to adapt technology in auditing practices. तो क्योंकि आईटी एनवायरनमेंट आज के टाइम में इतना ग्रो कर रहा है, क्योंकि क्लाइंट्स अपने बिजनेस को ऑटोमेट करने के लिए आईटी का इस्तेमाल कर रही हैं, तो अपने को भी क्या करना होगा सर, ऑडिटिंग को इफेक्टिव बनाने के लिए आईटी का इस्तेमाल करना होगा। It is time to digitize the way an audit is delivered through automation and innovation. आज की तारीख में तो यार ऑटोमेशन इस लेवल पे भर चुका है, इनोवेशन इस लेवल पे भर चुका है कि तुमको बैठा है पता है, काफी बार ऐसा होता है कि तुम घर बैठ के भी क्लाइंट का पूरा ऑडिट कर सकते हो। आगे तुम कॉन्सेप्ट देखने वाले हो रिमोट बेस्ड ऑडिट, कि घर बैठे भी तुम क्लाइंट का पूरा ऑडिट कर सकते हो, ठीक है। और बहुत सारी चीजें कैलकुलेशंस वगैरह, जो तुम कैलकुलेशंस वगैरह चेक करते हो, पहले मैनुअली करते थे, अब सॉफ्टवेयर करके देता है सब कुछ, तुमको कुछ नहीं करना पड़ेगा। सैम्पलिंग सॉफ्टवेयर निकाल के देगा, तुमको कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो क्या होगा प्रैक्टिकली, ऑटोमेशन एंड इनोवेशन। तुम भी क्या कर रहे हो, डिजिटाइजेशन को यूज कर रहे हो for better automation and innovation. नई नई टेक्नोलॉजीज आ गई हैं और उन टेक्नोलॉजीज की मदद से तुम डाटा कैप्चर करोगे, तुम प्रोसेस को ऑटोमेट करोगे, इंफॉर्मेशन को एनालाइज करोगे। मतलब पहले क्या था, डाटा को कैप्चर खुद मैनुअली बैठ के करते थे, अच्छा इससे इस वैल्यू से ज्यादा का ट्रांजैक्शन आया तो फिल्टर आउट करना है, ठीक है, उसके बाद उस इंफॉर्मेशन को एनालाइज करना है, वो सारा काम तुम करते थे। अब सॉफ्टवेयर करके देता है, तुमको पता है सॉफ्टवेयर करके देता है, सॉफ्टवेयर करके देगा, सॉफ्टवेयर अपने आप क्या करेगा, डाटा को कैप्चर कर लेगा। तुम जो इंस्ट्रक्शन दोगे ना सॉफ्टवेयर को, उस हिसाब से सॉफ्टवेयर डाटा को कैप्चर कर लेगा। फॉर एग्जाम्पल तुमने सॉफ्टवेयर को इंस्ट्रक्शन दिया कि भाई नॉन वर्किंग हॉलीडेज में, जो नॉन वर्किंग डेज हैं उसमें कितने जर्नल एंट्रीज पास हुए हैं, तो सॉफ्टवेयर तुम्हारे तुम्हें तुम्हें निकाल के देगा कि नॉन वर्किंग हॉलीडेज में कितने जर्नल एंट्रीज पास हुए हैं, क्योंकि वो एक स्ट्रेट फॉरवर्ड फ्रॉड का इंडिकेशन है। तुमको एक इंस्ट्रक्शन देना है सॉफ्टवेयर को कि कितना ट्रांजैक्शन रिलेटेड पार्टी के साथ हुआ है, तुमको सॉफ्टवेयर निकाल के देगा। फिर एनालिसिस भी सॉफ्टवेयर करके देगा, ठीक है, कि कोई अप्रूवल आया था क्या, राइट, उस पार्टिकुलर ट्रांजैक्शन के अगेंस्ट, उस पार्टिकुलर परचेज ऑर्डर के अगेंस्ट जीआरएन रिसीव हुआ था क्या, उसका भी एंट्री है क्या, ये सारा काम भी सॉफ्टवेयर करके देगा। मतलब पहले तुम जिन चिंदी चोरी चीजों में टाइम लगाते थे ना, पहले तो तुम इन चीजों में टाइम लगाते थे, capturing the data, analysing the information, तुम इन चीजों में टाइम लगाते थे, लेकिन अब ये सारा कुछ सॉफ्टवेयर करके देगा, वो डाटा कैप्चर करके देगा, वो एनालाइज करके देगा, वो पूरा का पूरा रिपोर्ट तुम्हारे सामने रख देगा, ये लीजिए mister auditor, this are the high value data, this are the unusual transactions, this is the comparison with the previous year, this is the difference. तो मतलब वो सारा कुछ तुमको सॉफ्टवेयर करके दे देगा और तुम्हारा काम रहेगा खाली रियल रिस्क पे फोकस करना।
तो the opportunity is in understanding how the technology can help and then applying it to the auditing challenges. Example दिया हुआ है using sampling tools for selection of a sample size from a population based on materiality, और using bot for analysis of statutory payments compliance as part of an audit assignment. तो प्रैक्टिकली आज की तारीख में स्टैच्यूटरी पेमेंट्स प्रॉपर्ली हुआ कि नहीं हुआ, बॉट्स यूज होता है उसके लिए, ठीक है ना। सैम्पलिंग, सैंपल साइज सेलेक्ट करने के लिए सैम्पलिंग टूल्स यूज होता है, मैटेरियलिटी सेलेक्ट करने के लिए भी फॉर्मुलाज यूज होते हैं, एडवांस आईटी टूल्स आता है। अब क्या पूछा, what are the key features और advantages of auditing digitally, what are the key features और advantages of auditing digital, digitally, mark कीजिएगा इंपॉर्टेंट। अब देखिएगा यहां पे मैंने आपको बताया कि आईसीएआई ने इस पार्टिकुलर चैप्टर के कंटेंट को परफेक्टली ड्राफ्ट नहीं किया है, इसके कंटेंट में काफी कमियां हैं, मैं आपको दिखाता हूं कैसे। Digital Audit और ऑडिटिंग डिजिटली दोनों कॉन्सेप्ट सिमिलर हैं बट स्लाइट डिफरेंस है, बट मोर और लेस आंसर सेम रहना चाहिए, ठीक है, मतलब एडवांटेजेस वगैरह सेम रहना चाहिए। अब देखना Digital Audit के केस में की फीचर्स का आंसर बिल्कुल अलग था, एडवांटेजेस बिल्कुल अलग था। एडवांटेजेस बियर लो कॉस्ट था और जो फीचर्स था वो बिल्कुल अलग था, that is technological advancement, more reliable audit report, informed decision, standardization process, savings in time and effort, बिल्कुल अलग आंसर था। फिर consideration challenges of digital audit client के पर्सपेक्टिव से था। अब ऑडिटिंग डिजिटली में आप देखोगे की फीचर्स और एडवांटेजेस अलग-अलग नहीं है, एक ही है। बोला की फीचर्स पूछे ऑडिटिंग डिजिटली का या एडवांटेजेस पूछे ऑडिटिंग डिजिटली का, सेम आंसर लिख के आओगे। अब मजे की बात सर, प्रैक्टिकली सोचा जाए तो भैया मैं Digital Audit करूं तब भी मैं ऑडिटिंग डिजिटली कर रहा हूं, मैं Digital Audit करूं तब भी मैं डिजिटल टूल्स को यूज कर रहा हूं, इसका मतलब मैं ऑडिटिंग डिजिटली कर रहा हूं, तो एडवांटेजेस सेम ही निकल के आएगा, है ना, टेक्निकली एडवांटेजेस सेम ही निकल के आएगा। बट इंस्टीट्यूट ने क्या किया, तीन एडवांटेज तो सेम दे दिए और दो तीन एडवांटेज चेंज कर दिया मजा लेने के लिए, तीन एडवांटेज सेम दे दिया और दो तीन एडवांटेज चेंज कर दिया, ठीक है, और फीचर्स का भी आंसर सेम रख दिया। मतलब अब मजे की बात क्या है सर, की फीचर्स ऑफ ऑडिटिंग डिजिटली अगर तुमसे पूछा जा रहा है ना, तो you have to write the advantages, समझ रहे हो। जबकि की features of digital audit पूछा जा रहा है ना, और वहां तुम एडवांटेजेस लिख के आ जाते हो ना, तुमको जीरो मार्क्स मिलेगा, गोल अंडा मिलेगा। दोबारा से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, तुमको एडवांटेजेस पूछ रहा है, तुमसे अगर वो क्या पूछ रहा है, फीचर्स पूछ रहा है Digital Audit का, और तुम एडवांटेजेस लिख के आ जाते हो, तुमको गोल अंडा मिलेगा। लेकिन अगर तुमसे फीचर्स पूछ रहा है ऑडिटिंग डिजिटली का, तो यहां तुमको एडवांटेजेस लिखना है, काइंड ऑफ एडवांटेजेस लिखना है, ठीक है। और तुम देखोगे एडवांटेजेस ऑफ Digital Audit और ऑडिट डिजिटली ऑलमोस्ट सेम है, कुछ कुछ पॉइंट्स में डिफरेंसेस है जो फालतू में क्रिएट किया इंस्टीट्यूट ने, ठीक है, फालतू में क्रिएट किया। जैसे तुम देखो improved quality of audit, audit की क्वालिटी बेहतर होगी जब आप ऑडिटिंग डिजिटली करोगे, आप ऑटोमेशन यूज करोगे ऑडिट में, एडवांस्ड ऑडिट टूल्स यूज करोगे, तो ऑडिट की क्वालिटी बेहतर होगी। सेम पॉइंट था ना वहां भी।
उसके बाद इंप्रूव्ड एफिशिएंसी, ऑडिट की एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, सेम पॉइंट था ना वहां भी। Better risk assessment, same point था ना, better risk assessment same point था ना। अब बाकी तीन पॉइंट्स भर गए, बाकी तीन पॉइंट जो है चेंज हो गया, बाकी तीन पॉइंट्स चेंज हो गया, ठीक है। वहां क्या था, bear low cost, bear low cost, better analytics, क्या था, बेटर एनालिटिक्स। अब यहां बेटर एनालिटिक्स वाला पॉइंट नहीं है, बेटर एनालिटिक्स वाला पॉइंट नहीं है। फिर उसके बाद क्या था, ई, इंक्रीज्ड एफिशिएंसी, तो यहां पे एफिशिएंसी वाला पॉइंट है, एफिशिएंसी वाला पॉइंट है। A for audit quality, audit quality वाला पॉइंट भी है, ऑडिट क्वालिटी वाला पॉइंट भी है। आर से क्या था, risk assessment, better risk assessment, तो बेटर रिस्क असेसमेंट वाला पॉइंट यहां भी है, ठीक है ना, बेटर रिस्क असेसमेंट वाला पॉइंट यहां भी है। लो कॉस्ट, लो कॉस्ट, तो यहां पे पार्टिकुलरली वो जो लो कॉस्ट वाला पॉइंट है, लो कॉस्ट वाला पॉइंट यहां पे नहीं है, ठीक है ना, लो कॉस्ट वाला पॉइंट यहां पे नहीं है। तो अब तुम देखना की फीचर्स और एडवांटेजेस ऑफ ऑडिटिंग डिजिटली। दो तरीका है याद करने का। सबसे पहले तुम Digital Audit के बारे में सोचो, बियर लो कॉस्ट, तो जो बी, बियर था, बियर था, बी जो है वो हट गया, बेटर एनालिटिक्स, ई सेम रहेगा, ए सेम रहेगा, आर सेम रहेगा, यानी बियर का ई ए आर सेम रहेगा, बियर का ई ए आर सेम रहेगा, खाली बी हट जाएगा, ठीक है ना, लो कॉस्ट हट जाएगा, लो कॉस्ट हट जाएगा। उसके बदले कौन से पॉइंट्स नए आएंगे, एक decrease human dependency, decrease human dependency. Logical सा चीज है कि जब तुम टेक्नोलॉजी यूज करोगे तो ह्यूमन के ऊपर तुम्हारी डिपेंडेंसी थोड़ी सी कम हो जाएगी, मैनुअल एरर्स की संभावना थोड़ी सी कम हो जाएगी और मैनुअल इंटरवेंशन कम हो जाएगा। तो अगर ह्यूमन डिपेंडेंसी, अगर तुम वहां पे क्या कर रहे हो, ऑटोमेशन यूज कर रहे हो, आईटी टूल्स यूज कर रहे हो, ऑडिट टूल्स यूज कर रहे हो, तो मैनुअल इंटरवेंशन कम हो जाएगा, ह्यूमन डिपेंडेंसी कम हो जाएगी, जिसकी वजह से अपने आप ही मैनुअल एरर्स भी कम हो जाएंगे। उसके अलावा एक पॉइंट क्या दिया, ऑटोमेशन एंड ईज, बोला इससे ऑटोमेशन एंड ईज हो जाएगा, इससे ऑटोमेशन एंड ईज हो जाएगा, ऑडिटर अपना जो ओपिनियन है वो बहुत आसानी से फॉर्म कर पाएगा, इससे ऑटोमेशन एंड ईज हो जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा नया पॉइंट क्या दे दिया यहाँ पे sir, what is the new point they have given, increase transparency, कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के साथ साथ क्या हो जाएगा, ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है ना। ट्रांजैक्शन को ट्रेस करना बहुत इजी होगा। तो जो नए ऑडिट टूल्स आए हैं ना, उसकी उसमें क्या होता है पता तुमको, ऑडिट ट्रेल का फ्यूचर फीचर होता है। जो भी नए ऑडिट टूल्स आए हैं उसमें ऑडिट ट्रेल का फीचर होता है। तो किसी ट्रांजैक्शन को डिटेल में रिकॉर्ड करने का फीचर होता है, किसी ट्रांजैक्शन के पूरे फ्लो को कैप्चर करने का पिक्चर फीचर होता है कि वो ट्रांजैक्शन जब इनिशिएट हुआ, फिर वो ट्रांजैक्शन कैसे प्रोसेस हुआ, फिर किस प्रकार से उसका आउटपुट जनरेट हुआ, उस पूरे फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने का फीचर रहता है। इसका मतलब क्या होगा, ट्रांसपेरेंसी बढ़ जाएगी, इंक्रीज्ड ट्रांसपेरेंसी, इंक्रीज्ड ट्रांसपेरेंसी। तो इसको कैसे याद कर सकते हो, देखना देखना देखना, तुमसे पूछा था फीचर्स ऑफ Digital Audit, इसका आंसर अपने आप में डिफरेंट है, डिफरेंट आंसर, इसमें वो स्टैंडर्डाइजेशन वगैरह आ जाएगा। एडवांटेजेस ऑफ Digital Audit, तो बियर लो कॉस्ट। अब advantages oblique features of auditing digitally, auditing digitally दोनों का आंसर सेम रहने वाला है। इसमें तुम ये याद रख सकते हो कि अगर बियर की बात करें तो बियर का बी हट जाएगा, ई सेम रहेगा, ए सेम रहेगा, आर सेम रहेगा। अब नए पॉइंट्स क्या आएंगे यहाँ पे, what are the new points? तो ट्रांसपेरेंसी भर जाएगी, मोर ट्रांसपेरेंसी, ये एक नया पॉइंट आ जाएगा। फिर उसके बाद और नया क्या आया था, ह्यूमन डिपेंडेंसी कम हो जाएगी, ह्यूमन डिपेंडेंसी रिड्यूस हो जाएगा और ऑटोमेशन ज्यादा अच्छे से हो जाएगा। यानी बी हटा और बी की जगह हैट आ गया, बी हटा और बी की जगह क्या आ गया, हैट आ गया, बी हटा और बी की जगह क्या आ गया, हैट आ गया। तो एडवांटेजेस ऑफ Digital Audit, तो वहां क्या था, bear low cost, bear low cost. अब उसमें से जब तुम, जब तुम नए क्वेश्चन में आ रहे हो एडवांटेजेस या फीचर्स ऑफ ऑडिटिंग डिजिटली, तो बियर का बी हटा दो और लो कॉस्ट हटा, हटा दो, बियर का बी हटा दो और लो कॉस्ट हटा दो, उसकी जगह हैट डाल दो, उसकी जगह क्या हो जाएगा, हैट हटा दो, हैट डाल दो। That is human dependency, automation, transparency, human dependency, automation, transparency. पहले मैंने कोई दूसरा तरीका सोचा था, रेड बोलकर फॉर्मूला बनाया था, but I think this is the better way to learn. वरना तुम रेड से भी याद कर सकते हो कि आर से क्या क्या आएगा, ए से क्या क्या आएगा, आई से क्या क्या, डी से क्या क्या, but I think this comparison is a better way to learn. और यहाँ पे गलती होने के इतने चांसेस हैं ना यार, इतने चांसेस हैं। वो तुमसे फीचर्स पूछ लेगा, फीचर्स ऑफ ऑडिटिंग डिजिटली, और तुमको वो सारा फीचर्स में वो सारा याद रहेगा। अच्छा स्टैंडर्डाइजेशन, तुमको वो सारा याद रहेगा वहां पे, ठीक है ना। जबकि अगर फीचर्स ऑफ ऑडिटिंग डिजिटली पूछेगा तो यही लिख के आना है, year hat, bear low cost की जगह ईयर हैट, उसी का मॉडिफिकेशन हो गया ईयर हैट, ठीक है।
या फिर तुम ऐसा भी याद कर सकते हो कि ऑडिटिंग डिजिटली का फायदा क्या है या एडवांटेज क्या है कि ऑडिट आईटी को यूज करके रेड मार रहा है क्लाइंट पे। ऑडिटर क्या कर रहा है, आईटी टूल्स को यूज करके क्लाइंट के ऊपर रेड मार दे रहा है, ठीक है ना। तो रेड मार दे रहा है, आईटी टूल्स को यूज करके रेड मार दे रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया, आर से बेटर रिस्क असेसमेंट हो गया, ए से दो पॉइंट आ जाएगा, दैट इज ऑडिट क्वालिटी का एक पॉइंट आ जाएगा, ऑटोमेशन का एक पॉइंट आ जाएगा। आई से दो पॉइंट आ जाएगा, दैट इज इंक्रीज ट्रांसपेरेंसी का पॉइंट आ जाएगा, इंक्रीज एफिशिएंसी का पॉइंट आ जाएगा, और डी से डिक्रीजिंग ह्यूमन डिपेंडेंसी आ जाएगा, ठीक है। तो अगर एडवांटेजेस ऑफ ऑडिटिंग डिजिटली की बात करें तो भाई ऑडिटर क्या कर रहा है, डिजिटाइजेशन का सहारा लेकर रेड मार दे रहा है क्लाइंट पे, तो वही बेनिफिट है, ठीक है। दैट इज आर से क्या हो गया, क्या था आर से बताओ, बताओ भाई क्या क्या था आर से, Risk assessment, yes better risk assessment. फिर ए से क्या है, ए से दो पॉइंट है, बताओगे क्या दो पॉइंट है, एक ऑटोमेशन है और एक ऑडिट क्वालिटी है। आई से क्या है, दो पॉइंट है, increased transparency and improved efficiency. और डी से क्या है, dependency on humans, decreasing human dependency, ठीक है ना, डिक्रीजिंग ह्यूमन डिपेंडेंसी। तो आराम से ये हेडिंग्स याद कर लोगे, अंदर के एक एक लाइन याद कर लोगे। तो सबसे पहले इंक्रीज्ड बेटर रिस्क असेसमेंट, तो जैसे ही हम ऑटोमेशन का सहारा लेंगे, टेक्नोलॉजी का सहारा लेंगे, तो हम रियल चैलेंजेस को फेस कर पाएंगे, पोटेंशियल रिस्क आइडेंटिफाई कर पाएंगे और बेटर रिस्क असेसमेंट कर पाएंगे। हमें एग्जैक्टली पता रहेगा कि कहां फोकस करने की नीड है। ए से audit quality, impact on quality is evident through automation, data analytics techniques, ठीक है ना। फिर उसके बाद बात करें इंक्रीज ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज हो गया है क्योंकि जो ऑडिट टूल्स आज की तारीख में यूज हो रहा है उनमें ऑडिट ट्रेल फीचर की फैसिलिटी होती है। उसके बाद बात करें हम तो इंक्रीज्ड इंप्रूव्ड एफिशिएंसी, तो क्या हो जाएगा भाई, पहले जिस काम को घंटे लग जाते थे, हफ्ते लग जाते थे, अब वो कुछ घंटे में हो जाएगा with digital training, with digital tools. उसके बाद अगर बात करें decrease human dependency, manual intervention कम, रिस्क ऑफ मैनुअल एरर्स कम, तो बहुत प्यार से हो गया। और उसके बाद क्वेश्चन आता है कंसिडरेशंस इन ऑडिटिंग डिजिटली। अब जब मैं ऑडिटिंग डिजिटली करूंगा तो क्या क्या चैलेंजेस फेस करूंगा। अब लॉजिकली सोचो, एज ए ऑडिटर मुझे क्या करना है, मुझे आईटी टूल्स यूज करने हैं ऑडिट करने के लिए। मतलब एज ए ऑडिटर मुझे आईटी टूल परचेज करना है, एज ए ऑडिटर मुझे आईटी टूल्स परचेज करना है। अब तुमको क्या लगता है आईटी टूल मार्केट में एक अवेलेबल है या हजारों अवेलेबल है? आईटी टूल मार्केट में हजारों अवेलेबल है और अलग अलग आईटी टूल का अलग अलग ऑब्जेक्टिव है, अलग अलग आईटी टूल का अलग अलग ऑब्जेक्टिव है। अलग अलग आईटी टूल्स अलग अलग प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बना है, ठीक है ना। अलग अलग आईटी टूल्स अलग अलग प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बना है और अलग अलग आईटी टूल्स अलग अलग रेंज में आता है, है ना, ranging from some thousands to lakhs. तो अलग अलग आईटी टूल्स पूरा अलग अलग रेंज में आता है। तो अलग अलग आईटी टूल का अलग अलग ऑब्जेक्टिव है, अलग अलग प्रॉब्लम को कंसिडर करके वो बना है, ठीक है ना। कोई एक पार्टिकुलर प्रॉब्लम होगा जिसमें अपने को एक एक आईटी टूल यूज होगा, आईटी टूल ए, और दूसरा एक प्रॉब्लम होगा जिसमें आईटी टूल बी यूज होगा।
अपने को सैम्पलिंग में हेल्प चाहिए तो अलग आईटी टूल यूज होगा, अपने को डाटा फिल्ट्रेशन करना है कुछ अलग तो अपना अलग आईटी टूल यूज होगा, अपने को कैलकुलेशंस की प्रोसेसिंग चेक करनी है तो अलग आईटी टूल यूज होगा। तो अलग अलग प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अलग अलग आईटी टूल यूज होगा, ठीक है। तो अब मेरे सामने क्या क्या चैलेंजेस आएंगे जब मैं ऑडिटिंग डिजिटली करूंगा कि भैया मुझे क्या प्रॉब्लम सॉल्व करना है, मेरे सामने प्रॉब्लम क्या है। अब जो प्रॉब्लम मेरे को सॉल्व करना है तो इन दैट मेरे को क्या टेक्नोलॉजी हेल्प कर सकती है, मेरे को क्या टेक्नोलॉजी हेल्प कर सकती है, which technology can help me, which technology can help me, ठीक है। अब सर मैं नई टेक्नोलॉजी ले आया, मान लो मैं नई टेक्नोलॉजी ले आया, प्रॉब्लम यह है कि मेरा जितना भी स्टाफ है, मेरे फर्म के जितने भी लोग हैं, उन सबको तो टेक्नोलॉजी की आदत नहीं है। तो भाई अपने स्टाफ को मैं कैसे ट्रेनिंग दूंगा ताकि वो इक्विप्ड हो जाएं नई टेक्नोलॉजी से काम करने के लिए। तुमको सुनने में आसान लगता होगा आईटी टूल्स ले आएंगे, बट सर जब तुम एक घर में नया फोन भी देते हो ना किसी को, तो नया फोन यूज करने में इतना हेजिटेशन होता है इतना हफ्ते तक। तो तुम सोच के देखो यार, एक मैनुअल अप्रोच से ऑडिट हो रहा है, अचानक से आईटी टूल्स आ गया है, तो फर्म का हर स्टाफ हेजिटेट करेगा। तो कैसे हम अपने लोगों को अपग्रेड करें, कैसे उनकी स्किल एनहांस करें ताकि वो टेक्नोलॉजी को यूज कर सकें। And finally out of the range of automated solutions available, मैंने क्या बोला, पचास हजार से लेके मतलब लाखों तक है, करोड़ों तक है, अलग अलग ऑडिट टूल्स आता है अलग अलग रेंज का। तो भैया मेरा रेंज ऑफ ऑटोमेटेड सॉल्यूशन क्या है, मुझे कितना पैसा आईटी टूल में खर्चा करना है, है ना। मेरे पास बहुत बड़ा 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 क्लाइंट है, करोड़ों का फीस आता है सारे क्लाइंट से, तो मैं महंगा से महंगा ऑडिट टूल लूंगा, मेरा खर्चा तो एक ही बार में निकल जाएगा अलग अलग क्लाइंट से, क्योंकि एक ऑडिट टूल तो सारे क्लाइंट को वहां काम आएगा। बट मेरे पास मिड रेंज के क्लाइंट्स है, हर किसी से एकदम नॉमिनल फीस मिलता है, तो मैं उतना हाई रेंज ऑफ सॉफ्टवेयर में नहीं जा पाऊंगा, तो मेरे को वो चीज़ भी देखनी होगी। तो क्या क्या कंसिडरेशंस होंगे in auditing digitally? While all industry sectors are affected by emergence of new technologies, it is important to remember that auditors' needs are unique. अब देखना यहाँ एक सेंटेंस दिया है, इसको मार्क कीजिए अच्छे से। There are few questions it is important to ask and answer at all stages of tech journey. There are few questions it is important to ask and answer at all stages of tech journey. आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एज अ ऑडिटर आपकी टेक जर्नी में आपको क्या क्या क्वेश्चंस का जवाब देना है, आपको क्या क्या क्वेश्चंस कंसिडर करने हैं। तो सबसे पहला, what problems are you trying to solve, अपने को क्या प्रॉब्लम सॉल्व करने का है, अपने को क्या प्रॉब्लम सॉल्व करने का है, और जो प्रॉब्लम अपने को सॉल्व करने का है उसके लिए वो कौन सी टेक्नोलॉजी है जो अपने को हेल्प कर सकती है, ठीक है ना। तो नंबर ऑफ टूल्स अवेलेबल हैं, अलग अलग वेंडर्स अवेलेबल हैं, अलग अलग स्टार्टअप्स अवेलेबल हैं। तो अपने को यह देखना है कि कौन सी टेक्नोलॉजी अपनी मदद कर सकती है और कैसे अपन उसे अपने करंट प्रोसेस में इंटीग्रेट कर सकते हैं, कैसे अपन उसे अपने करंट प्रोसेस में इंटीग्रेट कर सकते हैं। फिर सबसे बड़ा चैलेंज आता है, सबसे बड़ा, how will you upskill your people to make use of the make best use of the technology.
क्योंकि technology is only as good as the people using it. क्या मजेदार लाइन बोल दिया यार, technology is only as good as the people using it. For example यार मेरे पास आईफोन मैक्स प्रो है, पर तुमको पता है मेरा फोटो का क्वालिटी बेसिक निकलता है, उतना मजेदार नहीं निकलता। जबकि मेरा भाई है तो उसके पास वन प्लस है, कंपैरेटिवली फोटो का क्वालिटी कम होता है, बट वो मुझसे अच्छे फोटोज निकाल लेता है। द रीजन इज कि यार मेरे पास आईफोन मैक्स प्रो है तो क्या हुआ, I am not so good with that technology, but मेरा जो भाई है उसको कैमरा वगैरह यूज करना बहुत अच्छे से आता है, वो कोई सस्ते मोबाइल से भी मुझसे अच्छा फोटो खींच लेगा। और अगर उसके पास आईफोन मैक्स प्रो आ जाए तो भैया वो तो मतलब फाड़ देगा। तो technology is only as good as the people using it. तो ट्रेनिंग देना बहुत जरूरी है अपने टीम मेंबर्स को, ताकि उनको समझ में आ जाए वो टेक्नोलॉजी क्यों यूज कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी से उनको क्या फायदा मिल रहा है और टेक्नोलॉजी को उनको कैसे यूज करना है। Reluctant to change is obvious, they will be reluctant to changes. नहीं भाई अपने को ये चीज नहीं चाहिए, बट उनको समझाना होगा उसका बेनिफिट और कंटिन्यूअस ट्रेनिंग देनी होगी। And finally range of automated solutions from low to high sophistication, ठीक है ना। तो अपने को सिलेक्ट करना होगा कि कौन सा रेंज अपने लिए सुटेबल है, कौन सा रेंज अपने लिए सुटेबल है। Some of the techniques are using robotics and automation for data gathering activities, use of data analytics for planning and budgeting and reporting by dashboards. तो जो बिग फोर वगैरह होती है ना, वो इस प्रकार की टेक्निक्स यूज करती हैं, प्रोक्योर करती हैं, जिसके अंदर वो डाटा एनालिटिक्स कर पाती हैं, प्लानिंग कर पाती हैं, बजटिंग कर पाती हैं, रिपोर्टिंग कर पाती हैं। तो depending upon the budget, depending upon तुम्हारे पास कितना क्लाइंटेल है, तुमको कितना ऑडिट फीस मिलता है, तुम्हारा क्लाइंट का कितना बिजनेस है, depending on that you may select your range of automated solutions. बहुत सिंपल है। तो ये क्या हो गया, कंसिडरेशंस इन ऑडिटिंग डिजिटली, ठीक है ना, कंसिडरेशंस इन ऑडिट डिजिटली। आप क्या प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, किससे आपकी ऑडिट आसान होगी, आपका आरओआई क्या है, आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितना मिलने वाला है, आ, आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कौन सी टेक्नोलॉजी आपकी हेल्प कर सकती है, आप कैसे उसे इंटीग्रेट करोगे बिजनेस प्रोसेस में, आप अपने पीपल को कैसे अपस्किल करोगे, कैसे ट्रेनिंग दोगे, reluctant to change is obvious but किस प्रकार से कंटिन्यूअस ट्रेनिंग दोगे, and what is the range of automated solution जिससे आप चूज करोगे। तो ये क्या हो गया अपना ऑडिटिंग डिजिटली। कि ऑडिटिंग डिजिटली क्या होता है, Key features of auditing digitally, same answer. Advantages of auditing digitally, same answer, that is raid मार दिया ऑडिटर ने। And considerations in auditing digitally. अब देखना considerations in digital audit client के पर्सपेक्टिव से बोला था और considerations in auditing digitally auditor के पर्सपेक्टिव से बोला है। और मुझे लगता है कि Digital Audit से ज्यादा चांसेस है कि ऑडिटिंग डिजिटली वाले पार्ट आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए। बाकी क्वेश्चन कहीं से भी पूछ सकता है, ऐसे आए तो ये मत बोलना सर आपने ऐसा बोला था, ठीक है। तो एक बार अच्छे से गो थ्रू कर लो digital audit versus auditor auditing digitally, उसके बाद अपन साथ में आगे बढ़ते हैं।
Now coming to topic number three, that is understanding of IT environment. कुछ नहीं, ऐसे 315 का एप्लीकेशन है कि जब मैं ऑडिट शुरू करूंगा तो भाई मेरे को क्या करना होगा, क्लाइंट के आईटी एनवायरनमेंट की अंडरस्टैंडिंग लेनी होगी। I will have to understand the automated environment. तो जब मैं ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट को समझूंगा तो मैं क्या समझूंगा, मैं सबसे पहले देखूंगा क्लाइंट एप्लीकेशन कौन सा यूज कर रहा है, टैली यूज कर रहा है, ईआरपी यूज कर रहा है, और यू नो ओरेकल यूज कर रहा है, सैप यूज कर रहा है, तो क्लाइंट कौन सा एप्लीकेशन यूज कर रहा है। उसके बाद मैं ये देखूंगा कि आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है। क्या मैं देखूंगा आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, डिजाइन कैसा है, what is the design, what is the infrastructure. फिर मैं अंडरस्टैंडिंग लूंगा कि ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर कैसा है, how the structure of the organization is. जो भी पॉलिसीज प्रोसीजर्स बनाए गए हैं आईटी को लेकर, वो पॉलिसीज प्रोसीजर्स इफेक्टिव हैं कि नहीं है, अच्छे हैं कि नहीं, और वो जो पॉलिसीज प्रोसीजर्स हैं वो इंप्लीमेंट हुआ है कि नहीं अच्छे से, वो फॉलो हो रहा है कि नहीं। तो मैंने अंडरस्टैंडिंग ले ली एप्लीकेशन की कि कौन सा एप्लीकेशन यूज हो रहा है। तो मतलब मैं क्लाइंट के पास जाऊंगा, प्रैक्टिकली क्या होता है पता है, मैं क्लाइंट के पास जाता हूँ ऑडिट करने के लिए, तो जो भी उसका आईटी हेड होता है ना, जैसा तुमने सुना होगा चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर, तो जो सीआईओ होगा, जो चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर होगा, मैं चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर को बुलाऊंगा, इधर आ भाई, एप्लीकेशन कौन सा यूज हो रहा है कंपनी में तेरे, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर कैसा है, तो अंडरस्टैंडिंग लूंगा मैं। आ, उसके बाद पॉलिसीज प्रोसीजर्स प्रोसेस किस प्रकार का फॉलो हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन में, और किस हद तक तुमने आईटी सिस्टम को इंटीग्रेट किया है अपने प्रोसेस में, किस हद तक तुमने आईटी सिस्टम को इंटीग्रेट किया है अपने प्रोसेस में, और कहीं तुमने आईटी का पार्ट किसी सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को आउटसोर्स तो नहीं कर दिया। तो काफी ऑर्गेनाइजेशंस क्या करती हैं, if you talk about IT part, तो आईटी का पार्ट वो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को आउटसोर्स कर देती हैं, ठीक है ना। तो इसके रिगार्डिंग अपन ने एक स्टैंडर्ड भी देखा था जैसे 402 कि as a auditor we also need to understand what is happening in the service organization by obtaining the type 1 और टाइप 2 रिपोर्ट, राइट। तो अपने को यह भी देखना होगा कि what is the extent of IT integration and what is the use of service organization in the same, and IT की वजह से क्या क्या रिस्क अराइज हो रहा है। क्योंकि याद रखिएगा कि आईटी ऐसी चीज है कि इससे ऑर्गेनाइजेशन को बहुत सारा फायदा भी मिलने वाला है, बट बहुत सारा रिस्क भी अराइज होगा। यह बात सच है कि आईटी बहुत सारी चीजें जो हफ्ते लग जाते थे वो कुछ ही सेकंड्स में हो जाएगा, बट उसकी वजह से कुछ रिस्क भी अराइज होगा, जैसे कि हैकिंग का रिस्क, डाटा सिक्योरिटी का रिस्क, गवर्नेंस का रिस्क, ठीक है ना। तो अपने को रिस्क को भी नापना होगा। तो ऐसे 315 के हिसाब से जब मैं अंडरस्टैंडिंग लूंगा ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट का, तो मैं किन चीजों की अंडरस्टैंडिंग लेने वाला हूं, कौन कौन से एप्लीकेशंस कंपनी यूज कर रही है, आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर के कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं, मतलब वो जो एप्लीकेशन यूज हो रहा है उसका इंफ्रास्ट्रक्चर डिजाइन कैसा है, उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर कैसा है, गवर्नेंस कैसा है, What is the triple P used, what is the triple P used, मतलब the policies, procedures and process followed. किस हद तक आईटी इंटीग्रेटेड है सिस्टम में और कहीं ऑर्गेनाइजेशन ने आउटसोर्स तो नहीं कर रखा है आईटी का part to a service organisation, and IT risk and control क्या क्या है, क्या क्या रिस्क अराइज हुआ आईटी की वजह से और उस रिस्क को मिटिगेट करने के लिए क्या क्या कंट्रोल लगाया। तो क्या क्या रिस्क अराइज हुआ आईटी की वजह से और उस रिस्क को मिटिगेट करने के लिए क्या क्या कंट्रोल लगाया। तो अब देखना यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, What are the key areas for an auditor to understand IT environment? What are the key areas for an auditor to understand IT environment? बहुत सिंपल है देखना। What are the key areas for an auditor to understand IT environment? तुम इसको याद करोगे तीन पार्ट्स में। सबसे पहले, सबसे पहले अंडरस्टैंड, आइडेंटिफाई, एसेस। क्या करना है अपने को? अंडरस्टैंड करना है, आइडेंटिफाई करना है और एसेस करना है। अंडरस्टैंड करना है, आइडेंटिफाई करना है, एसेस करना है। तो what are the key areas for auditor to understand IT environment? तो अंडरस्टैंड करना है, आइडेंटिफाई करना है, एसेस करना है, यानी यू आई ए करना है। क्या करना है? यू आई ए करना है। तो key areas for an auditor to understand IT environment, understand करना है, आइडेंटिफाई करना है, एसेस करना है। अब अंडरस्टैंड क्या करोगे, आइडेंटिफाई क्या करोगे, एसेस क्या करोगे? अंडरस्टैंडिंग एक ही चीज की लोगे, असेसमेंट भी एक ही चीज का करोगे, बट आइडेंटिफिकेशन तीन चीजों का करोगे, आइडेंटिफिकेशन तीन चीजें करोगे। तो what are the key areas for an auditor to understand IT environment? तो सबसे पहले अंडरस्टैंड करोगे। अंडरस्टैंड क्या करोगे? Flow of transaction. अंडरस्टैंड क्या करोगे? फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन, कि पूरे ट्रांजैक्शन का फ्लो किस प्रकार से है, किस प्रकार से इनपुट एंटर हुआ है सिस्टम में, फिर किस तरीके से प्रोसेसिंग हुआ है, फिर किस तरीके से रिपोर्ट जनरेट हुआ है, कौन सा एप्लीकेशन यूज हुआ है ट्रांजैक्शन को प्रोसेस करने के लिए, कौन सा एप्लीकेशन यूज हुआ है ट्रांजैक्शन को प्रोसेस करने के लिए, फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन क्या है, कैसे डाटा का इनपुट हुआ, कैसे प्रोसेसिंग हुआ, कैसे आउटपुट निकला। तो अंडरस्टैंड करो पूरे के पूरे प्रोसेस ऑफ ट्रांजैक्शन को, फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन को। और फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन की बात करें तो हर चीज अंडरस्टैंड करो। What is the specific IT application used, what is the flow of transaction, how is the processing done. तो सबसे पहले अंडरस्टैंड करो, उसके बाद एसेस क्या करना है, एसेस करना है कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ आईटी एनवायरनमेंट, कि आईटी एनवायरनमेंट कितना कॉम्प्लेक्स है, आईटी एनवायरनमेंट कितना ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। हो सकता है आईटी एनवायरनमेंट थोड़ा कम कम तो कॉम्प्लेक्स हो, ऐसा भी हो सकता है कि आईटी एनवायरनमेंट क्लाइंट के वहां बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो। तो आईटी एनवायरनमेंट कितना कॉम्प्लेक्स है। और आइडेंटिफाई क्या करोगे, आइडेंटिफाई क्या करोगे, आप आइडेंटिफाई करोगे, आप आइडेंटिफाई करोगे सेट। क्या आइडेंटिफाई करोगे? सेट। सैड नहीं, सेट। नॉर्मली सैड होता है ना, नहीं, आप सैड आइडेंटिफाई नहीं करोगे, आप सेट आइडेंटिफाई करोगे। क्या आइडेंटिफाई करोगे? सेट आइडेंटिफाई करोगे, सेट आइडेंटिफाई करोगे। तो आप क्या आइडेंटिफाई करोगे? सिग्निफिकेंट सिस्टम। आप आइडेंटिफाई करोगे सिग्निफिकेंट सिस्टम, ठीक है ना, सिग्निफिकेंट सिस्टम मतलब याद है तुमको स्टैंडर्ड्स ऑफ ऑडिटिंग पढ़ाते वक्त मैंने तुमको बताया था कि ऑडिटर जब भी अंडरस्टैंडिंग लेता है तो बेसिकली जो सिग्निफिकेंट क्लास ऑफ ट्रांजैक्शंस होते हैं।
सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग बैलेंसेस होता है, सिग्निफिकेंट डिस्क्लोजर्स होता है, ऑडिटर को उसकी अंडरस्टैंडिंग लेनी होती है। Significant accounting balances, class of transactions and disclosures, याद करने के लिए बताया था एसीडी। तो आईटी सिस्टम में भी कुछ नया नहीं है भाई, आईटी सिस्टम में भी सेम ही मामला है। आइडेंटिफाई करना होगा significant system, that is understanding related to significant class of ACD. और एसीडी का मतलब क्या है यहाँ पे, Right right.
Which app do you want to open?
तो significant system that is understanding related to the significant classes of ACD, इसका मतलब हो गया ऐसे अकाउंट बैलेंस, सी से class of transaction and D से डिस्क्लोजर। तो जिस तरीके से नॉर्मल ऑडिट करते वक्त अपन आइडेंटिफाई करते थे significant classes of transaction, account balances, disclosure, उस तरीके से आईटी एनवायरनमेंट में भी आइडेंटिफाई करते वक्त we will identify the significant system and the significant risk related to account balances, class of transactions, disclosure. फिर उसके बाद आइडेंटिफाई करना रहेगा कि देखो चाहे कितना भी ऑटोमेशन क्यों ना आ जाए, चाहे क्लाइंट जो है कितना भी ऑटोमेशन क्यों ना ले आए, कितने भी ऑटोमेटेड कंट्रोल्स क्यों ना ले आए, बट कुछ ना कुछ कंट्रोल्स तो मैनुअल ही होंगे, मैनुअल भी होंगे, कुछ ना कुछ कंट्रोल्स तो मैनुअल भी होंगे। तो चाहे क्लाइंट कितना भी ऑटोमेटेड कंट्रोल्स क्यों ना ले आए, कुछ ना कुछ कंट्रोल्स तो मैनुअल भी होंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लो डाटा का प्रोसेसिंग पूरा आईटी करके दे देता है, तो डाटा का प्रोसेसिंग तो ऑटोमेटेड हो गया, बट वो जो डाटा का इनपुट होगा, जो सिस्टम में डाटा का एंट्री होगा, वो तो मैनुअल होगा। अगर जो डाटा का इनपुट हुआ है वही गलत है तो प्रोसेसिंग भी गलत होगा। तो जब डाटा का इनपुट होगा वो तो मैनुअल होगा, एक इंसान क्या करेगा, डाटा का इनपुट करेगा, और वो डाटा का इनपुट तब करेगा जब वो ऑथराइज्ड होगा। तो वहां पे क्या हो रहा है, मैनुअल कंट्रोल, वहां पे क्या हो रहा है, मैनुअल कंट्रोल। जबकि जो डाटा का प्रोसेसिंग हो रहा है वहां क्या हो रहा है, ऑटोमेटेड कंट्रोल। तो ऑडिटर को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि किस हद तक ऑटोमेटेड कंट्रोल्स लगे हुए हैं क्लाइंट के वहां पे और किस हद तक मैनुअल कंट्रोल्स लगे हुए हैं, और वो जो कंट्रोल्स हैं, वो जो कंट्रोल्स हैं वो कितने रेलिवेंट हैं to auditors identification of ROMM. वो जो कंट्रोल्स हैं ऑटोमेटेड और मैनुअल, वो कितने रेलिवेंट हैं to auditors identification of ROMM, मतलब रिस्क ऑफ मैटेरियल मिसस्टेटमेंट। और फाइनली आइडेंटिफाई करना है टी, यानी कौन सी टेक्नोलॉजीज क्लाइंट ने यूज करी है। अब ये सारे जो टेक्नोलॉजीज जो क्लाइंट यूज कर सकता है, इन सब का डिस्कशन आगे चल के चैप्टर में दिया हुआ है। अभी फिलहाल यहां तुमको सिर्फ नाम याद करना है, नाम रीड करना है। इन सारी टेक्नोलॉजीज में क्या है वो आगे चल के चैप्टर में दिया है। तो अपने को आइडेंटिफाई करना है कि क्लाइंट ने कौन सी टेक्नोलॉजी यूज करी है। तो जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मैंने लेटर वाइज दिया है, सबसे पहले ए आता है तो ए से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एक नाम तो आपने सुना ही होगा, ए आई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। जैसे आस्क ए आई, तो आपने चैट जीपीटी, तो आपने अगर चैट जीपीटी का नाम सुना है वो पूरा का पूरा ए आई के ऊपर बेस्ड है। फिर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी होता है, क्रिप्टो वगैरह, ड्रोन टेक्निक होता है, रोबोटिक्स होता है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स होता है। फिलहाल सिर्फ नाम सुन लो, देख लो, लिख लो, आगे चल के पढ़ना है। तो कौन सा टेक्नोलॉजी यूज हो रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, या ब्लॉकचेन हो गया, या ड्रोन रोबोटिक्स हो गया, या इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया। तो ये हो गया आइडेंटिफिकेशन। तो what are the key areas for an auditor to understand IT environment? He will understand, he will identify, he will assess. What he will understand? He will understand the flow of transaction. Flow of transaction में तीन चीजें याद रख लेना, कौन सा एप्लीकेशन यूज हुआ, फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन कैसा है, प्रोसेसिंग कैसा हुआ। एसेस में ये चीज याद रख लेना, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ आईटी एनवायरनमेंट। और आइडेंटिफिकेशन में सेट, यानी significant system, significant, uh, that is understanding related to significant classes of ACD. Then A से ऑटोमेटेड और मैनुअल कंट्रोल, कितना हद तक ऑटोमेटेड कंट्रोल है, कितना हद तक मैनुअल कंट्रोल है, और वो कितना रेलिवेंट है to auditors understanding of, uh, ROMM. And finally T for technology used, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज हुई है, एआई यूज हुआ है, ब्लॉक टेक्नोलॉजी यूज हुई है, ड्रोन यूज हुआ है, रोबोटिक यूज हुआ है, कौन सा टेक्नोलॉजी यूज हुआ है, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, key areas for an auditor to understand IT environment, understand IT environment. आप खाली इतना याद रख लोगे, ये चार्ट याद कर लोगे तो that is more than sufficient.